तो सभागत है आप सब का आज की वीडियो भहत ही खास है आज की वीडियो में आप सब को उत्रा खंड के पर्सित पंच केदार केदानाथ धाम मद महिस्वर धाम रुद्रनाथ महादेव मंदिर तूग panels तो इन सब पड़ाओं पर भी इन सब धामों में भी आप लोगों को अपने परिवार के साथ दोस्तों के साथ दर्शन करने के लिए जरूर जाईएगा यहां कैसे पहुचा जाए यह कहां कहां इस्तित हैं इस सारी बाते आपको विस्तार से इस वीडियो में बताई जाएंग जो लोग पहली बार मेरी चैनल पे आए हैं पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं सबसे पहले तो आपको और आपकी फैमली को मेरा परणाम स्वागत है आप सबका होप आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी मैं कोशिस करूँगा कि आज की वीडियो के माध्यम से कम से कम समय में आप सबको घर बैठे इन पंच केदारों के दर्शन करा सकूँ वीडियो पसंद आएगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा तो दोस्तों रुत्रनात मंदिर उत्राखंड के चमुली जिले में स्थित है यह मंदिर पंच केदार में से एक है और भगवान सिप को समर्पित है यह मंदिर समुंदर तल से 11,800 फीट की उचाई पर बना हुआ है गोपेश्वर से मंदिर की दूरी 23 किलोमेटर के लगभग है गोपेश्वर से आपको सागर ग्राम पहुचना पड़ेगा अब वहां से 18 किलोमेटर की ट्रेकिंग सुरू होती है तो गोपेश्वर से मंदिर की दूरी 23 किलोमेटर के लगभग पढ़ जाती है तो दोस्तों अब बात करते हैं रुद्रनात मंदिर कैसे पहुचा जाए अगर आप हवाई सेवा यातरा के माध्यम से पहुचना चाते हैं तो सबसे पास एयरपोर्ट आपका जॉली गरांट एयरपोर्ट है जो कि रिसी केस देरदून के बीच में डोई वाला के पास इस्ति सकते हैं दोस्तों पहाडों में अभी ट्रेन और हवाई यातरा संभव नहीं है केवल रोड के माध्यम से ही यातरा होती है तो दोस्तों जब आप रेलवे स्टेशन पहुच गए एयरपोर्ट पहुच गए तो वहां से आप बस के माध्यम से गोपेस्वर पहुच सकते हैं या फिर अपनी प्राइवेट वहिकल में सफर कर सकते हैं आप लोग टैक्सी भी हायर कर सकते हैं आपका पहला पढ़ाव गोपेस्वर है जॉली गरांट एयरपोर्ट से गोपेस्वर की दूरी 258 किलोमेटर के लगभग है प्रॉक्स और रिसीकेस रेलवे स्टेशन से 241 कि तूरी पर गोपेस्वर इस्थित है तो अगर आप गोपेस्वर पहुच जाते हैं तो आपको गोपेस्वर से सागर गाउं पहुचना पढ़ेगा यह आघरी पढ़ा हुआ है यहाँ पे आप अपनी गाड़ी पार कर सकते हैं और यहाँ से आपकी फिर पैदल यातरा करेंगे तो आपको गाउं के पास एक बड़ा सा गेड दिखेगा पस यही से 18 किलोमेटर का ट्रेक सुरू होता है आप अपने बैग में जरूरी समान रख लीजिए एक्विपमेंट्स रख लीजिए ट्रेकिंग सुरू की जाएगी और दो घंटे की चड़ाई के बाद थकान अपना भी दूर हो जाएगी पुन बुग्याल में आप विश्राम भी कर सकते हैं रिलैक्स हो सकते हैं और उसके बाद आप सुरू करेंगे चड़ाई लीती बुग्याल के लिए आपको घंए जंगलों के बीच से होते हुए जाना पड़ेगा और प्रकरती का सौंद परवत की स्रंखलाएं देखने को मिलेंगी जो की 7138 मीटर की उचाई परिस्तित है समदर तल से दो घंटे की चड़ाई के बाद आप पित्रधार पहुचेंगे पित्रधार में आपको घंटियां और जंडे फ्लैग देखने को मिलेंगे यहां से एक किलो मीटर उतराई प आपको नौला पास पहुच जाएंगे आप नौला पास से चार किलो मीटर की दूरी पर आपका रुद्रनाथ महादेव मंदिर प्राचीन पौराणिक मंदिर आपको देखने को मिलेगा आप दर्शन कर सकेंगे मंदिर के रुद्रनाथ मंदिर में भगवान सिफ के चहरे की पूजा की जाती है रुद्रनाथ मंदिर को रुद्र मुक भी कहा जाता है सांति पूर्ण माहुल और आदर सोभाव से भक्तों के लिए यह जगा अधिक धार्मिक और पवित्र है तो आप सब भी दर्शन करने जरूर पांडव भ्रात्य हत्य के पाप से मुक्ति पाना चाते थे लेकिन पगवान शिव उनसे रुष्ट थे पांडव उनके दर्शन के लिए खोस्ते खोस्ते हिमाले तक आप पहुचे पगवान शंकर वहां से अंत्रध्यान होकर केदार जाबसे दूसरी ओर पांडव भी लग मिले पांडवों को संदे हो गया था अता भीम ने अपना विशाल रूप धारण कर दो पहाडों पर पैर फैला दिये अन्या सब गाई बैल तो निकल गए पर शंकर जी रूपी बैल पैर के नीचे से चाने को त्यार नहीं हुए भीम बल पूर्वक इस बैल पर जप्टे लेकिन बैल भूमी में अंत्रध्यान होने लगा तब भीम ने बैल की पीट का भाग पकड़ लिया भगवान शंकर पांडवों की भक्ती दिरिड संकल देकर परसन हो गए उन्होंने ततकाल दर्शन देकर पांडवों को पाप मुक प्त कर दिया उसी समय से भगवान शंकर बैल की पीट की आकरिती पिंड के रूप में स्री केदारनाथ में पूजे जाते हैं जब भगवान संकर बैल के रूप में अंतरध्यान हुए तो उनके उपर का भाग काट मांडू में परकट हुआ और नेपाल में पसुपती नाज प्राजची का प्राजचीन पौरानिक परसित मंदिर है भगवान की भुजाएं तुंगनात में मुख रुद्रनात में नाभी का भाग मद महिश्वर में और जटा कलपेश्वर में परकट हुई इन सभी धामों में मंदिर बने हुए हैं और सरदालू यहां दर्शन के लि में होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो पूरी वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यावाद थैंक्यू फ्रेंस थैंक्यू एवरिवन रासी तक मोटर मार्ग है रासी मोटर मार्ग से जुड़ा आखरी गाउं है यहां से मतमहिश्वर धाम के लिए पैदल मार्ग है ट्रेकिंग सुरू हो जाती है पैदल मार्ग में गोधार, मैं, खंबा, चटी, आदी छोड़े छोटे गाउं मार्ग में मिलते हैं जहां रहने खाने की उचित व्यस्ता है गाउं के लोग सरल सौम्या मन से आपका स्वागत करते मिलेंगे संपूर मार्ग परकरती के खुबसूरत नजारों से भरा होता है मदमेश्वर जाने के लिए इन गाउं से खचर पोटर भी मिल जाते है 16 से 17 किलो मिटर की चड़ाई है एपरॉक्स और आपकी बीज बीच में गाउं में रहने की वैस्ता हो जाएगी अब करते हैं बात दोस्तों मदमेश्वर धाम की मदमेश्वर धाम वगवान सिपकी नावी की पूजा की जाती है यहाँ ये पंच केदार में इसको तीरतिया इस्तान माना गया है मदमेश्वर उत्रखंड के गड़वाल छेतर के रुद्रपयाग जिले में समुंदर तल से 3290 मीटर की उचाई पर रिस्तित है चारो और हिमालों से गिरे इस रमनिया इस्तान की खुपसूर्ती देखते ही बंती है मदमेश्वर मंदीर से 3-4 किलो मीटर अगर हम चड़ाई चड़े और उपर तो एक बुग्याल आता है वहाँ एक छोटा सा मंदीर है जिसे बुड़ा मदमेश्वर कहा जाता है यहां से हिमाले के चोखंबा परवत का भव्या दर्शन होता है चोखंबा के साथ-साथ मंदानी परवत के दानाथ हिमाले श्रेणी आधी के दर्शन भी होते हैं बग्ति के साथ-साथ यह जगह ट्रेकिंग के सौकेनों के लिए भी खास मानी जाती है मद्यमेश्वर के कपाट 6 मा के लिए खुले जाते हैं बाकी सर्दियों के 6 मा यहां बहुत ज़्यादा भरव पड़ी रहती है पूरी परवती भरव से ढखा होवा रहता है इसनों फॉल होता है तो उकी मट में भगवान की पूजय अर्चना की जाती है फिर गर्मियां आते ही यहां के कपाट खुल जाते हैं जब चारो धामों की कपाट भी खुलते हैं उसी दोरान तो दोस्तो बात करते हैं रोड के माध्यम से रिसी केस, हरिद्वार, देरध, उन से डैरेक्ट बस ले सकते हैं आप उकी मट के लिए अगर वो नहीं मिली तो आप हरिद्वार या रिसी केस बस अटे से प्राइवेट और गवर्मेंट बस चलते रहती हैं आप उनके माध्यम से देप्रियाग, स्रीनगर गडवाल, रुदरप्याग होते हुए उकी मट पहुच जाएंगे दूसरा जो रोड का माध्यम है वो है कोड़वार से पौड़ी होते हुए पौड़ी से स्रीनगर गड़वाल होते हुए रुद्रप्याग होते हुए उखिमट पहुच है तीसरा जो माध्या में हुआ है गोपेश्वर से चोपता वाला जो रूट है जो तुंगना चोपता वाला रूट है वहां से होते हुए उखिमट पहुच आईए आप बात करते हैं बाई एयर से जॉली ग्रांट एयरपोर्ट जो देरदून में लोकेटेट है वहाँ से मदमेश्वर धाम की दूरी 235 किलोमेटर की है और ये सबसे पास एयरपोर्ट है एयरपोर्ट से और उखिमत आने के लिए फिर आपको रोड का माध्यम चुनना पड़ेगा और गाड़ी, टैक्सी या प्राइवेट वैकल से पहुचना पड़ेगा अब ट्रेन की बात करते हैं तो हरिद्वार में आप पहुच सकते हैं हरिद्वार से मतमेश्वर दाम की दूरी 202 किलो मिटर के एप्रॉक्ष पर जाती है और वहां से फिर आप कैब वगएरा, टैक्सी वगएरा करके पहुच सकते हैं यहां पहले 12 किलो मिटर का ट्रेक था और रोड केवल हेलांग तक जाती थी पर अप देवग्राम विलेज तक रोड पहुच गई है जहां से टेंपल 300 मिटर की दूरी पे है रिसी केश से 253 किलो मिटर दूर है रिसी केश पत्रिनाथ रोड पे पढ़ता है यह मंदिर पांडवों के द्वारा बनाया गया था पंच केदार में से एक है यहां बगवान सिप की जटा प्रकट हुई थी सिप बगवान की भुजाएं तूर नाथ में मुखरुद्र नाथ में नावी मद महेश्वर में बगवान संकर पैल की पीट की आकरती पिंड के रूप में स्री केदार नाथ में पूजे जाते है और जटा कलपेश्वर में प्रकट हुए इसलिए इन पांचे स्थानों में स्री कलपेश्वर को पंची कितार कहा जाता है कलपेश्वर मंदिर की यातरा के लिए कार वा बाइक द्वारा जाये जा सकता है रिशी केस से टेक्सी, बस, सुमो सड़क द्वारा वहां पहुचा जा सकता है कुछ स्थान पर सड़क कच्ची बनी हुई है जो मांसून के दारन छतिगरस हो जाती है लारी गाउं से कलपेश्वर मंदिर तक पैदा द्वारा जाया जा सकता है जो लगबक दो किलो मिटर दूर है पर अब मंदिर तक पूरी रोड पहुच गई है तो मंदिर के नीचे तक रोड जाती है वहां से मंदिर तीन सो मिटर की दूरी पह आई आप अपने सब फैमली के साथ थैंक्यू तो दोस्तों सुरुआत करते हैं सोन प्रयाग से जो हमारा सबसे पहला पढ़ा हुए न वो है आपका सोन प्रयाग तो रिसी केस से सोन प्रयाग कैसे पहुचना है उस पे मैंने डिटेल वीडियो बनाई है आप सबको चैनल पे मिल जाएगी रिसी केस से सोन परियाग आपका 210 किलो मीटर की धूरी परिस्तित है और 6 गंटे 27 मिनिट का समय लग जाता है पहुचने में जब आप लोग रिसी केस सोन परियाग पहुच जाएंगे न दोस्तों तो सोन परियाग आपका पहला पढ़ा हुए यहां आपको अपनी गाड़ियां पार करनी पढ़ेंगी क्योंकि यहां से आगे गाड़ियां नहीं जाती है आपको वहां लोकल गाड़ी लेनी पढ़ेगी अब जैसे आप बुलोरो लेते हैं तो आप बुलोरो के माध्यम से गौरी कुंड पहुच सकते हैं गौरी कुंड य उसका किराया आपको 30 रुपे के लगभग पड़ेगा गौरी कुंड में आपको पारवती मैया गौरा मैया का मंदिर देखने को मिलेगा बहुती पराचिन पौरानिक मंदिर है तो जब आप लोग यातरा करेंगे तो मैया के दर्शन जरूर कीजिएगा एक रस्ता आपका पर आगे जब बढ़ेंगे आप तो आपको टिकट काउंटर देखने को मिलेगा तो यहां पर आपका जो घोड़ा सवारी होता है उसका टिकट बुक होता है एक साइड का 300 रुपे के पर जाता है इसी रस्ते के नीचे के तरफ आपका घोड़ा इस्टैंड आए तो वहां पर आपको हजारों गोड़े देखने को मिल जाएंगे रस्ते में भी मिलते हैं बीच बीच में तो आप लोग वो बुक कर सकते हैं पाल की बुक कर सकते हैं अगर आप लोग पूचेंगे सबसे सस्ता यात्रा तो आपको करनी पड़ेगी पैदल यात्रा जब आप लोग यातरा को continue करेंगे और आगे की तरफ बढ़ेंगे तो आपको बीच बीच में खुबसुरत जरने देखने को मिलेंगे और पूर प्राकरतिक सोंदर या खुबसुरत वाजियों के नजारे देखने को मिलेंगे आपकी सारी थकान दूर हो जाएगी अगर आप लोग वीडियोग्राफी फोटोग्राफी के सोखीन है तो आप लोग यहाँ पर रुक कर कुछ समय नेचर के साथ भी समय बिता सकते हैं अपने खुबसूरत मोमेंट्स को capture कर सकते हैं बहुत सारे जरने आपको देखने को मिलेंगे जो साल बर बैते रहते हैं इनी जरने के किनारे किनाने रास्ता आगे की तरफ बढ़ता है गौरी कुंडस से चार किलो मीटर आगे की तरफ आपका जंगल चट्टी देखने को मिलेगा आपको आप जब धाम की तरफ ट्रैवल करेंगे तो आपको खुशी का अनुबा होगा आपकी सारी ठकान दूर हो कि यात्रा नहीं हो रही इस वज़े से सारी दुकाने आपको बंधी देखने को मिलेंगी फिर गौरी कुंडस से जब आप लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे तो जंगल चट्टी को क्रॉस करने के बाद भी जब आप लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे तो भीमबली आता है अब फिर भीमबली से एक किलो मिटर आगे की तरफ आपको देखने को मिलेगा रामबाडा रामबाडा के बारे में तो आप सबको पहले से ही पता है यहाँ पर आपको रुद्र वाटर फॉल देखने को मिलेगा तो रामबाडा दोस्तों आपका गौरी कुंड से 6 किलो मिट पर उपर की तरफ इस्तित है यहाँ पर एक पुल आता है उसको क्रॉस करने के बाद आप लोग उस तरफ जाएंगे अब फिर आपको पैदल यात्रा को कंटिन्यू करेंगे रामबाड़ा से चार किलोमेटर आगे की तरफ आता है आपका छोटी लिंग चोली बड़ी लिंग चोली आता है फिर उसके बाद यहां से आपको पूरी घाटी का सिनेरिक नजारत देखने को मिलेगा घुपसूरत हिमाले आप सबको तो पता ही है कि चारो धाम हमारे हाइट परिस्तित है तो आपको यहाँ पर बरफीले पहाड और गिलेशर देखने को मिलते है एक सवाल आप लोगों ने पूछा है तो मैं आप लोगों को किलरली बता दूँ कि अभी यातरा नहीं हो रही है जब गाइडलाइंस आज आएंगी तो आपको मैं उस पर वीडियो बना के आप लोगों को इनफॉर्म कर दूँगा जैसे आप लोग केदानाथ धाम पहुचिंगे तो इस्टार्टिंग में आपको टैंक्ट देखने को मिलेंगे राइटें साहिट पर तो यह इस्टे करने के लिए बनाए गए हैं 300 रुपे प्रतिवक्ति चार्ज परता है यहां पर पड़े के हिसाब से और उसी के नीचे के साइड आपको केदानाथ हलिपैड देखने को मिलेगा तो जो जो सरदालों लोग पैदल यातरा नहीं कर पाते हैं वो हवाई यातरा के माध्यम से भी इसका लाब उठा सकते हैं उसी के आगे पे आपको मंदागनी और सरस्वती नदी का घार देखने को मिलेगा मंदीर भी है यहां पर तो दोस्तों फाइनली हम केदाना धाम पहुच गए हैं होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी भगवान भोले ना महादेव आपके अपनी किरपा बनाए रखे बाबा केदार आपकी सारे मनों कामनाए पूर्ण करे आपको चारों तरफ बरफीले पहार देखने को मि चलेगा और यहीं मंदिर के ऊपर की तरफ आपका भहरबाबा का मंदिर है तो वहां की जलक भी मैं भी आपको वीडियो में दिखाऊंगा मंदिर के पीछे की तरफ अभी वी कारिया चली रहा है फीच्वर को देखते हुए तो दोस्तों आप बात करते हैं तुंगनात महादेब मंदिर की तुंगनात महादेब मंदिर पहुचने के लिए आपको पहुचना पड़ेगा रुदर प्याग रुदर प्याग से आप पहुचेंगे कुंड कुंड डाइवर्जन पॉइंट है दोस्तों कुंड से एक रू थोड़ा आगे पे चड़ाई के बाद आपको उखीमट देखने को मिलेगा तो उखीमट वाले रूट पे आप लोग कंटिन्यू करोगे तो आगे आता है आपका चोपता चोपता बहुत ही खुपसूरा जगा है दोस्तों यहीं से ट्रेक सुरू होता है तुगनात महादेव म गेता नइधर के जलग दिखाई के दाना धहम के कपार्ट खुल चुके हैं उसी के साथ आपका पंचगेदारों के कपाट भी,साथ कवल जाते के मेरे में लूग यहां आएंगे तो इन धहमों में भी, इन पंचगेदारों भी दर्शन करने जरूर आईएका तो दोस्तों मिलते हैं आप सबको नेक्स वीडियो में, बहुत सारा प्यार देने के लिए, सपोर्ड देने के लिए, मेरा साथ देने के लिए, वीडियो देखने के लिए, लाइक करने के लिए, कमेंट करने के लिए, शेर करने के लिए, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जै दे भुमी उत्राखंड, जै हिन्द, जै भारत